बदलते मौसम में अक्सर सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है और आपको हल्का सर्दी जुकाम हो रहा हो तो आप ऐसे में घर में मौजूद कई ऐसे नुस्खे हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। किशमिश ड्राई फ्रूट में से एक फ्रूट होता है। इसका स्वाद बहुत ही मीठा होता है। कई प्रकार के पकवानों को बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। किशमिश में उपयोग से आप सर्दी जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। किशमिश का सेवन करने से भी ज़ुकाम में आराम मिलता है। इसके लिए किशमिश को पानी के साथ पीसकर उसका पेस्ट बना लें। इसके बाद इसमें शक्कर डालकर उबाल लें। उबले हुए पानी को ठंडा होने के लिए छोड़ दें। रोज़ रात में सोने से पहले इस पानी का सेवन करने से ज़ुकाम ठीक हो जाता है। नींबू के साथ काली मिर्च का सेवन करने से भी शरीर में जमा हुआ कफ ढीला होकर बाहर निकल जाता है। इसके लिए आधे कटे नींबू पर काली मिर्च छिड़क कर चूसने से कफ में तुरंत आराम मिलता है। हल्दी की एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल गुणों के बारे में सब जानते हैं, लेकिन अगर इसका सेवन गर्म दूध के साथ किया जाए तो ये कफ हटाकर ज़ुकाम में भी राहत पहुंचाती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.